साल 2017 के अक्टूबर महीने में एक वीडियो सोशल मीडिया पे काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा था। दरअसल वो वीडियो खास करके पंजाब प्रदेश में वायरल हो रहा था, क्योंकि उस वीडियो के अंदर एक महिला पंजाब प्रदेश के आम आदमी पार्टी के सांसद भगवंत मान से गुहार लगाते हुए कह रही थी कि मैं सऊदी अरबिया में बुरी तरीके से फंस चुकी हूँ, अगर मुझे जल्द से जल्द इंडिया वापस नहीं लाया गया मैं अपने आप को ख़त्म कर लूँगी। वो महिला सांसद भगवंत मान से ये भी कह रही थी कि यहाँ का जो शेख है मेरे साथ काफ़ी अत्याचार करता है। साथ ही साथ अपने शरीर का उस वीडियो में कुछ अंग भी दिखाती है जहाँ से खून भी बह रहा था। पंजाब प्रदेश के लोग जब इस वीडियो को देखते हैं, कहीं ना कहीं सांसद भगवंत मान से अब गुहार लगाते हुए कहते हैं कि उस महिला को जल्द से जल्द भारत वापस लाया जाए। पर पुलिस जब उस महिला के बारे में पता लगाती है, असलियत जब लोगों को मालूम चलता है, तो वाकई में उसकी कहानी सुनने के बाद हर कोई चौंक सा जाता है। नमस्कार, आदाब, मैं हसमुद्दीन और आप देख रहे हैं Safar Crime Tak. आज की जो कहानी मैं आपको सुनाने वाला हूँ, ये कहानी खास करके उन लोगों के लिए है जो विदेशों में रह कर के नौकरी करते हैं। दरअसल इस कहानी की शुरुआत होती है पंजाब प्रदेश से। पंजाब का एक ज़िला पड़ता है संगरूर और इसी संगरूर का एक थाना पड़ता है होशियारपुर। होशियारपुर थाने के अंतर्गत एक गांव आता है दसूहा और इसी दसूहा गांव का रहने वाला किशन लाल। किशन लाल की पत्नी का नाम है रीना रानी। किशन लाल के टोटल दो बच्चे हैं, जिसमें एक बेटा और एक बेटी। किशन लाल जो दुबई में रह कर के नौकरी करता है, ठीक-ठाक पैसे भी कमाता है और उसका परिवार भी बेहतर तरीके से गुजारा करता है। लेकिन साल 2016 में काम के दौरान ही किशन लाल के साथ एक दुर्घटना होती है, जिसमें उसका दोनों पैर खराब हो जाता है, जिस वजह से अब किशन लाल चल भी नहीं पाता है। किशन लाल अपने घर पे तो आ जाता है, लेकिन इस वजह से उसके परिवार पे दुखों का पहाड़ टूट पड़ता है। उसके बाद से किशन लाल की पत्नी रीना आस पड़ोस में मेहनत मजदूरी का काम करने लगती है और बड़ी मुश्किल से दो वक्त की रोटी अपने बच्चों के लिए जुगाड़ करती है। पर रीना इतना भी पैसा नहीं कमा पाती है कि अपने बच्चों को सही तरीके से परवरिश कर सके या फिर उन्हें बेहतर शिक्षा दे सके। दरअसल पंजाब प्रदेश के बहुत सारी ऐसी महिलाएं हैं जो विदेश में रह कर के नौकरी करती है। इसलिए एक दिन रीना भी अपने पति से कहती है कि मैं भी सऊदी अरबिया जाना चाहती हूँ, अगर मैं वहाँ पे चली गई ठीक-ठाक पैसे कमाने लगूंगी, जिसकी वजह से घर के हालात भी सुधर जाएगा। जब इस तरह की बातें अपने पति से कहती है, घर की हालात को देखते हुए किशन लाल भी अपनी पत्नी को मंजूरी दे देता है। और आखिरकार 14 अक्टूबर 2017 को रीना एक एजेंट के माध्यम से सऊदी अरबिया चली जाती है। रीना एक शेख के घर में जाती है साफ सफाई का काम करने के लिए, जिसके परिवार में टोटल 12 सदस्य होते हैं। लगभग 3 से 4 महीने तक तो बेहतर तरीके से समय गुजरता है, लेकिन 4 महीनों बाद पहली बार जब वो शेख रीना को सैलरी देता है, उस सैलरी को लेकर के रीना शेख से लड़ बैठती है। दरअसल रीना जब सऊदी अरबिया गई थी तो उसके एजेंट ने उसे बताया था कि तुम्हें तीस हज़ार रुपये का तनख्वाह मिलेगा, लेकिन चार महीनों बाद जब रीना को तनख्वाह मिलता है तो वो शेख पंद्रह हज़ार रुपये का महीना जोड़ करके उसे तनख्वाह देता है। इसी बात को लेकर के रीना उस शेख से लड़ बैठती है। लेकिन रीना के लिए लड़ाई इतना काफ़ी महंगा हो जाएगा उसने कभी सोचा ही नहीं था। दरअसल रीना जब शेख से अपनी सैलरी को लेकर के लड़ाई करती है, शेख का पूरा परिवार अब उसे पैसा भी नहीं देता है और पहले से भी ज़्यादा काम करवाने लगता है, जिसकी वजह से अब रीना एकदम से परेशान हो जाती है। रीना जब काम नहीं करती है, शेख का पूरा परिवार उसकी बुरी तरीके से पिटाई भी करने लगते हैं और हालात इतनी काफ़ी बुरी हो जाती है कि रीना को ले जा करके एक कमरे में बंद कर देते हैं और कई कई दिनों तक उसे खाना तक भी नहीं देते हैं। तब जाकर के रीना को समझ में आता है कि अब वो बुरी तरीके से फंस चुकी है। दरअसल शेख का परिवार रीना का मोबाइल भी छीन लेता है, जिस वजह से रीना अब अपने परिवार वालों से कांटेक्ट भी नहीं कर पाती है। रीना को समझ में नहीं आता है कि आखिरकार वो जाए कहाँ और बात किससे करे। धीरे धीरे जब समय गुजरता है, शेख का पूरा परिवार रीना के साथ इस प्रकार से अत्याचार करते हैं कि अब रीना अपने दर्द को बर्दाश्त नहीं कर पाती है और आखिरकार एक दिन मौका निकाल करके नज़दीकी पुलिस थाने में जाती है और पुलिस से शिकायत भी करती है। लेकिन पुलिस ना तो रीना की शिकायत सुनती है और ना ही कोई कार्रवाई करती है, बल्कि रीना को वापस भेज देती है। लेकिन रीना जब वापस घर पे पहुंचती है और इस बात की जानकारी जब शेख के परिवार को मालूम चलता है, वे लोग अब रीना की और भी बुरी तरीके से पिटाई करते हैं। रीना चाह करके भी कुछ भी नहीं कर पाती है, बल्कि दिन रात सिर्फ रोते रहती है। लेकिन जैसे ही एक साल का समय गुजरता है, आखिरकार रीना को एक दिन मौका मिल जाता है। वो अपना मोबाइल ले लेती है और घर में लगे वाईफाई से अपने मोबाइल को कनेक्ट करती है और चुपके से एक वीडियो बनाती है और वो वीडियो अपने पति किशन लाल के व्हाट्सएप पे सेंड कर देती है। दरअसल रीना उस वीडियो में अपने पति से कहती है कि मैं यहाँ पे बुरी तरीके से फंस चुकी हूँ, जो शेख का परिवार है बहुत बुरे लोग हैं, मुझे कैसे भी करके यहाँ से बाहर निकालो। लेकिन किशन लाल तुरंत ही अपनी पत्नी को जवाब देते हुए कहता है कि तुम एक ऐसा वीडियो बनाओ जो हमारे सांसद भगवंत मान से गुहार लगाते नजर आओ। उसके बाद से रीना एक वीडियो बनाती है और अपने इलाके के सांसद भगवंत मान से गुहार लगाते हुए कहती है कि मैं Saudi arab में बुरी तरीके से फंस चुकी हूँ, मुझे जल्द से जल्द इंडिया बुलाया जाए, वरना मैं अपने आप को ख़त्म कर लूँगी। जब इस तरह का वीडियो बनाकर किशन लाल के व्हाट्सएप पे सेंड करती है, किशन लाल उस वीडियो को लेकर सोशल मीडिया पे पोस्ट कर देता है। पर जैसे ही वीडियो को सोशल मीडिया पे पोस्ट करता है, ये वीडियो देखते ही देखते काफ़ी तेज़ी से वायरल हो जाता है। जिनके भी सामने ये वीडियो जाता है, देखने के बाद हर कोई शेयर करने से अपने आप को नहीं रोक पाता है। लेकिन जब ये वीडियो सांसद भगवंत मान के पास पहुंचती है, आस पड़ोस के लोग जब देखते हैं, अब सांसद भगवंत मान से भी गुहार लगाते हुए कहते हैं कि उस महिला को जल्द से जल्द भारत वापस लाया जाए। इधर भगवंत मान जब उस वीडियो को देखते हैं, तुरंत ही इस वीडियो को देखने के बाद भारत सरकार के विदेश मंत्री सुषमा स्वराज से बातचीत करते हैं। खास करके सुषमा स्वराज जब उस वीडियो को देखती हैं, काफ़ी तेज़ी से हरकत में आती है। तुरंत ही उस वीडियो को देखने के बाद जो Saudi अरबिया में भारतीय दूतावास होता है, उनसे कांटेक्ट करती है और कहती है कि उस महिला के बारे में पता लगाया जाए। भारतीय दूतावास जब उस महिला के बारे में पता लगाती है तो मालूम चलता है कि वाकई में शेख का जो परिवार है उस महिला के साथ में काफ़ी अत्याचार कर रहा है। इसीलिए अब दूतावास के जो अधिकारी होते हैं सऊदीया पुलिस के ऊपर दबाव डालने लगते हैं। इधर सऊदीया पुलिस को जब मालूम चलता है उस शेख के घर पुलिस जाती तो है, लेकिन वो शेख रीना को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं होते हैं और साथ ही साथ पुलिस को भी भगा देते हैं। लेकिन भारतीय दूतावास की तरफ से दबाव होने की वजह से सऊदीया पुलिस दोबारा जब शेख के घर पे जाती है, पुलिस अब रीना को ज़बरदस्ती वहां से लेकर चली आती है। पुलिस जब रीना को अपने कस्टडी में ले लेती है, कुछ दिन उसे जेल में रखती है और सारी प्रक्रिया पूरी हो जाने के बाद आखिरकार 18 नवंबर 2017 को रीना को भारत भेज दिया जाता है। इधर रीना जब 18 नवंबर को अपने घर पे पहुंचती है, खास करके अपने सामने जब अपने पूरे परिवार को देखती है, देख करके चीख चीख करके रोने लगती है। लेकिन जब इस बात की जानकारी आस पड़ोस के मीडिया वालों को मालूम चलता है, सब के सब रीना के घर पे पहुंच जाते हैं और कई तरह के रीना से सवाल करने लगते हैं। लेकिन रीना उन मीडिया वालों को सिर्फ एक ही जवाब देती है कि मैं अपने भाई और बहनों से सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि वे लोग विदेशों में नौकरी करने के लिए ना जाए, क्योंकि Saudi अरबिया के जो शेख हैं वाकई में बहुत बुरे हैं। दरअसल रीना के साथ में जो अत्याचार हुआ था सब के सब मीडिया वालों के सामने रख देती है। फिलहाल अब रीना अपने परिवार के साथ खुशहाल तरीके से जीवन ही नहीं व्यतीत कर रही है, बल्कि आम आदमी पार्टी के सांसद भगवंत मान के साथ साथ भारत सरकार के विदेश मंत्री सुषमा स्वराज को भी तहे दिल से शुक्रिया अदा कर रही है। दोस्तों, इस पूरी घटना के बारे में आप क्या सोचते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। जाते जाते मैं आपको बता दूं कि कुछ मेरे व्यूअर्स हैं जो रोज़ाना मेरे इस वीडियो को देखते ही नहीं हैं, बल्कि अपना कीमती समय निकाल कर मुझे अपना प्यार भी देते हैं, जिनमें से एक का नाम है चेतन देशमुख। चेतन देशमुख जो दानिश नगर भोपाल का रहने वाले हैं। दूसरे मेरे व्यूअर हैं मोहम्मद जफ़र खान। मोहम्मद जफ़र खान जो किशनगंज बिहार प्रदेश के रहने वाले हैं। तीसरे मेरे व्यूअर हैं डॉक्टर कुलेन दास। डॉक्टर कुलेन दास जो असम के रहने वाले हैं। चौथे जो मेरे व्यूअर हैं लक्ष्मण चौपाल। लक्ष्मण चौपाल जो बिहार प्रदेश के रहने वाले हैं। लास्ट जो मेरे व्यूअर हैं उनका नाम है लुकमान खान। वैसे तो लुकमान खान उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, लेकिन दुबई में रह कर के नौकरी करते हैं और वहीं से मेरी इस वीडियो को भी देखते हैं। मैं अब तमाम व्यूअर्स को तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। कल फिर मिलते हैं एक और नई सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।